आप सभी साथियों को नमस्कार। आपके अपने GYANKOSH Education चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बुधवार हो गया। आज के तीन दिन बाद आप लोग टीजीटी की परीक्षा देने जा रहे हैं। उसमें आपका एक सीट निश्चित है कि सुरक्षित है, आपको एक सीट प्राप्त करना ही करना है। इसके लिए मैं प्रतिदिन ईश्वर से दुआ भी कर रहा हूँ और साथ ही साथ आपको अच्छे अच्छे मटेरियल भी उपलब्ध करवा रहा हूँ। दोस्तों, आज हम लोग अलंकार पर चर्चा करेंगे, अलंकार पढ़ेंगे और इस वीडियो में अर्थालंकार, सॉरी शब्दालंकार के जितने प्रकार के भेद हैं, जैसे अनुप्रास अलंकार में चाहे जो भी है, श्रुत्यानुप्रास, लाटानुप्रास, वृत्यानुप्रास, जो भी है, पूरा का पांचों भेद, वक्रोक्त के बारे में पढ़ेंगे, अनु और फिर पुनरुक्ति प्रकाश के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। यानी इस वीडियो को अगर आप देख लेंगे तो आपका शब्दालंकार गलत नहीं होगा और इसमें से दो प्रश्न तो आते ही आते हैं, हर परीक्षा में आते हैं दोस्तों। बस वीडियो को बढ़िया से देख लीजिए, दोबारा फिर आपको अलंकार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। शब्दालंकार की मैं बात कर रहा हूँ, अर्थालंकार का वीडियो मैं कल बनाऊंगा, ठीक है ना। आइए चलिए, ज़्यादा समय नहीं ले, लेना चाहते हैं, आपका समय बहुत मूल्यवान है। दोस्तों, अलंकार परिचय में दो तीन चीज़ें मोटी मोटी बातें जानना है कि अलंकार की व्युत्पत्ति किन किन शब्दों से हुई है, कभी कभी परीक्षा में पूछ दिया जाता है, इसको ध्यान दीजिएगा। तो अलम धन कृत धन घैया, ऐसे जो है कि इन तीन शब्दों से मिलकर के बना हुआ है अलंकार, ठीक है ना, जिसका अर्थ है आभूषण। इसके बाद अगला जो प्रमुख चीज़ है कि आचार्य भामह छठवीं शताब्दी के थे, ये अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। आप अगर काव्यशास्त्र पढ़े होंगे तो आप जानते होंगे, ठीक है ना। तो आ, जैसे इसके अलंकार के प्रवर्तक जो है, या अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य भामह को माना जाता है। आचार्य वामन कहते हैं कि जो अलंकृत करे वह अलंकार है, यानी अलंकृति अलंकार, ठीक है। इसके बाद ये जो परिभाषा है संस्कृत का, इसको आप थोड़ा सा जरूर ध्यान दे दीजिएगा। न कांतामपि निर्भूतशम विभाति वनिता मुखम, ठीक है ना। तो इस तरह से आप इस सूत्र को भी तैयार कर लीजिएगा, कभी कभी पूछ भी देता है कि ये सूत्र किसका है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। आचार्य दंडी क्या कहते हैं अलंकार के बारे में। आचार्य दंडी ने कहा कि काव्य, आचार्य दंडी ने कहा है काव्य के शोभाकारक धर्म को अलंकार कहा जाता है और इनका सूत्र है काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते। तो इस सूत्र को भी कभी कभी सूत्र भी पूछता है और आप देखते होंगे कि काव्यशास्त्र में संस्कृत का सूत्र पूछता है, तो इससे आपका वो भी तैयार होता चला जा रहा है।
आचार्य वामन ने दंडी के मत का विरोध किया। ये प्रश्न बन सकता है कि किस आचार्य ने दंडी के मत का विरोध किया और वो क्या कहे कि काव्य के शोभाकारक धर्म गुण हैं तथा अलंकार उस शोभाकारक धर्म का संवर्धन करने वाला हेतु है। ये हेतु के बारे में बताए हैं, जबकि दंडी कहते हैं कि काव्य के शोभाकारक धर्म को अलंकार कहते हैं। इसी चीज का इन्होंने विरोध किया है। कौन? वामन ने। इसको भी ध्यान दीजिएगा। मैं हर एक पॉइंट पे छोटा-छोटा पॉइंट जो है उसको मैं आपको इंगित करा रहा हूं और इसी तरह के प्रश्न परीक्षा में पूछे भी जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब इन सब चीज़ से कोई मतलब नहीं है। अब आइए सीधे आप अलंकार के भेद। अगला प्रश्न जो बनता है, अलंकार के कितने भेद होते हैं? तो कभी-कभी थोड़ा सा अगर एक आध बार नहीं पढ़े हैं तो भूल जाते हैं। अर्थ, अर्थालंकार, शब्दालंकार, उभयालंकार, ये तीन भेद होते हैं। ज़्यादातर दो ही हम जानते हैं, शब्दा और अर्था, लेकिन उभयालंकार भी होता है, ठीक है ना। और उभयालंकार किसे कहते हैं? जहाँ शब्द और अर्थ, जहाँ शब्द और अर्थ दोनों ही कोटि से चमत्कार उत्पन्न होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? उभयालंकार कहते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह का वीडियो प्राप्त करने के लिए। और जितने लोग देख रहे हैं, एक निवेदन है, सब लोग लाइक और शेयर तो ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि यहाँ से बहुत सारा वीडियोस आपको मिलने वाला है और मिला हुआ है। आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा कर के देख लीजिए, बहुत सारे वीडियोज़ का लिंक मिलेगा आपको, छोटे-छोटे वीडियोज़ का, जैसे महिला कथाकार, महिला उपन्यासकार, दलित विमर्श आलोचना पर आधारित कुछ वीडियोज़ है। फिर उसके बाद से मिलती जुलती रचनाओं पर आधारित वीडियो है, वर्णिक छंद और मात्रिक छंद है, छोटा सा वीडियो है। फिर उसके बाद से 20 प्रैक्टिस सेट है, मतलब बहुत कुछ है। आप केवल डिस्क्रिप्शन बॉक्स को खोलिए और देखिए वहाँ कितना सारा लिंक पड़ा हुआ है, जो भी आपसे रिलेटेड है आप उसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है ना। लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत शानदार शानदार आपको वीडियो अभी तीन दिन में इतना बढ़िया बढ़िया वीडियो आपको आगे तीन दिन में भी मिलने वाला है। टीजीटी परीक्षा के पहले उसमें से जरूर जरूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए अब हम लोग आते हैं शब्दालंकार पर। तो शब्दालंकार में अनुप्रास का परिभाषा सब लोग जानते हैं, इस पर हमको चर्चा करने का आवश्यकता नहीं है। आप जानते हैं जहाँ वर्णों की आवृत्ति होती है बस उसको अनुप्रास अलंकार कहते हैं। सीधे आ जाइए, अनुप्रास अलंकार के कितने भेद होते हैं, अब इस पर, इससे हम लोगों को चर्चा करना है, यहाँ से हम लोगों को थोड़ा सा डीपली जाना पड़ेगा। तो अनुप्रास अलंकार के पांच भेद होते हैं, आप जानते हैं, छेकानुप्रास, वृत्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास, अन्त्यानुप्रास और लाटानुप्रास। ये बहुत कंफ्यूज करता है और इसमें से दोस्तों एक प्रश्न आता है, इस वीडियो का आप देख लिए ना तो एक प्रश्न आपका कन्फर्म है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। अब छेकानुप्रास किसे कहते हैं, बहुत आसान शब्द में मैं आपको बता रहा हूं। छेकानुप्रास का परिभाषा या उसका एग्जाम्पल आपको देखते ही पता चल जाएगा कि हाँ इसमें छेकानुप्रास है। क्या है? जहां अनेक व्यंजनों की स्वरूप और क्रम से एक बार आवृत्ति हुई है वहां छेकानुप्रास होता है। एक बार आवृत्ति हुई है, जहां अनेक व्यंजन स्वरूप और क्रम से, माने एक क्रम से एक ही बार आवृत्ति हुई है, मतलब जैसे अगर अब है तो उसके बाद फिर अब आए, या यानी अ है तो उसके बाद उसी क्रम से अगले शब्द में अ आए, ब है तो उसी क्रम से अगले शब्द में ब आए, अगर च है तो उसी क्रम से अगले शब्द में च आए, इसको कहते हैं ये स्वरूप और क्रम के अनुसार एक बार आवृत्ति हो, सिर्फ एक बार आवृत्ति हो, उसको हम कहेंगे छेकानुप्रास, ठीक है ना। अब इसका एग्जाम्पल देख लीजिए। रीझ रीझ रहस्य रहस्य हसी हसी दई दई। यहाँ ध्यान देने की बात है, ऊपर एक बार फिर मैं आपको इंगित कराना चाहता हूँ, जहाँ एक या अनेक, यहाँ अनेक है ना, आप इसमें जोड़ सकते हैं, जहाँ एक या अनेक, एक या अनेक व्यंजन स्वरूप और क्रम के अनुसार एक बार आवृत्ति होती है, माने एक या अनेक व्यंजनों की आवृत्ति एक बार होती है, वहां क्या होता है, छेकानुप्रास होता है। देखिए अब मैं आपको इंगित करा दे रहा हूं, आप कभी नहीं भूलेंगे। रीझ रीझ देखिए एक ही क्रम से है, रह रहस्य रहस दई दई हसी हसी। अब देखिए रीझ में र और र, तुरंत अगले ही अगले ही शब्द में फिर र र है, यह एक बार इसकी आवृत्ति। अब इस र का प्रयोग अब कहीं मतलब मतलब एक स्वरूप के अनुसार कहीं नहीं मिलेगा आपको, ठीक है ना। हसी हसी में र, या सॉरी यहाँ रहस रहस की हम बात कर रहे हैं, रिझ रिझ रहस रहस दोनों की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। या इसमें रहस्य में सौ की आवृत्ति है, देखिए अंत में सौ है, यहाँ भी अंत में सौ है, देख लीजिए। तो र र सौ सौ, हसी हसी में देखिए क्या है, ह ह ह ह की आवृत्ति हो रही है, और कितनी बार हो रही है, यहाँ ध्यान देना है, एक बार हो रही है। अभी आगे उसकी जरूरत पड़ेगी कि अगर अनेक बार होती है तो फिर कौन सा अलंकार होता है, मैं उसकी चर्चा कर रहा हूं आगे। जस्ट दई दई देख लीजिए, दई दई में द और द, एक बार आवृत्ति का मतलब यह हुआ कि अगर एक वर्ण है तो उसके बाद बस यह द एक ही बार हो, अब ये नहीं कि द द द द कई बार हो तो दूसरा अलंकार हो जाएगा। इसलिए मैं फोकस कर रहा हूं क्या कि जहां एक ही बार वर्णों की आवृत्ति हो रही हो, एक क्रम और स्वरूप के अनुसार, इतना आपको ध्यान देना है। अब आप पकड़ लेंगे, जैसे कोई एग्जाम्पल आएगा ना, आप समझ लेंगे कि इसमें क्या है, छेकानुप्रास है। आइए वृत्तानुप्रास में क्या है, वृत्तानुप्रास में जहां एक या अनेक, देखिए मैं एकदम टू द पॉइंट बात कर रहा हूं, जहां एक या अनेक वर्णों की अनेक बार आवृत्ति हुई हो वहां क्या है, एक बार। दो, देखिए दोनों से थोड़ा रिलेट कीजिए, यहां क्या कह रहा है, एक बार, ठीक है ना, छेकानुप्रास में। वृत्तानुप्रास में क्या कह रहा है, अनेक बार। वृत्त में माने एक घेरे में, घेरे में वर्णों का आवृत्ति होती है। अगर ये क है तो यहाँ भी क, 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 ऐसे एक घेरे वृत्त में, वर्णों की आवृत्ति होती है, यानी अने, अनेक बार होती है, वहाँ क्या होता है? वृत्यानुप्रास होता है। दोस्तों इतना शानदार ढंग से मैं आपको बता दे रहा हूँ कि फिर कभी नहीं आप भूलेंगे, इसलिए वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर लीजिए। इसी तरह का बहुत सारा वीडियो आपको मिलने वाला है। आगे देखिए इसका एग्जाम्पल, अब परिभाषा समझ गए, एक या अनेक वर्ण, माने अब क हो और चाहे ग हो, जो भी वर्ण हो, एक वर्ण हो चाहे अनेक वर्ण हो, लेकिन इसकी आवृत्ति बार बार हो, क की आवृत्ति कई बार हुई हो, ग का आवृत्ति कई बार हुई हो, और पहले वाले में यानी कि छेकानुप्रास में केवल एक ही बार आवृत्ति होती है। ठीक है ना। एग्जाम्पल देख लीजिए अब क्या है, कंकन किंकिन नुपुर धुन सुन कहत लखन सन रा, राम हृदय गुण। देखिए दूसरा एग्जाम्पल, तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाय। तीसरा एग्जाम्पल, शेष महेश गणेश दिनेश सुरेश हूँ जाहि निरंतर गावे। अब देखिए यहाँ क्या क्या है, किंकिन में क क, कहत में फिर क, देख, देख रहे हैं ना, क क क की आवृत्ति बार बार हो रही है, माने कई बार हो रही है, माने एक से अधिक, दो से अधिक बार हो रही है, जहाँ मतलब ये क क क ऐसे हो रहा है। और दूसरा एग्जाम्पल और भी स्पष्ट कर देता है, तरन तनुजा तट तमाल त त त त त, देख रहे हैं ना, यानी त वर्ण की आवृत्ति कई बार हुई है, इसलिए यहाँ जो है कि वृत्तानुप्रास होगा। देखिए तीसरा हम देख लीजिए, शेष गणेश स स स स स वर्णों की आवृत्ति हो रही है। अब नहीं भूलेगा, अब नहीं भूलेगा। छेकानुप्रास में एक बार, वृत्तानुप्रास में कई बार, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं जानना है। आइए श्रुत्यानुप्रास। श्रुत्यानुप्रास में क्या है, जहां एक ही स्थान के वर्ण माने कंठ तालु आदि से उच्चारित होने वाले वर्णों की आवृत्ति वहां श्रुत्यानुप्रास होती है। ये थोड़ा सा टेढ़ा ध्यान दीजिएगा, अभी समझ में आ जाएगा। श्रुत्यानुप्रास का मतलब ये हुआ जो सुनने में माने एक जैसा उच्चारण दिखे, जैसे कि यहाँ देख रहे हैं ना, लिखा है कि कंठ या तालु, जिसे आप वर्ण पढ़े होंगे, कंठ वर्ण, तालव्य वर्ण, दंत्य वर्ण, ठीक है ना, मूर्धन्य वर्ण, ओष्ठ वर्ण, ऐसा पढ़े होंगे ना। तो जैसे मान लीजिए कि कंठ वर्ण क्या है, क ख ग घ अंग, ठीक है ना, ऐसे तालव्य च छ ज झ ञ, मूर्धन्य ट ठ ड ढ ण, दंत्य त थ द ध न, ऐसे। तो इस जब एग्जाम्पल में देखेंगे कि एक ही वर्ण के दो तीन अक्षर आएंगे, एक ही वर्ण के दो तीन अक्षर आएंगे। अब यहाँ वही आपको ध्यान देना है, वहाँ श्रुत्यानुप्रास हो जाएगा। जैसे देखिए ये एग्जाम्पल है, तुलसीदास सीदति निस दिन देखत तुम्हारी निठुराई। अब यहाँ देखिए, यहाँ दंत्य वर्ण का प्रयोग किया गया है। किस वर्ण का? दंत्य, माने दंत्य वर्ग का यहाँ वर्ण है। देख लीजिए क्या, तुलसीदास में देखिए त, देख रहे हैं ना, त तुलसी दास में द, यहाँ सीदत में द, निस में न, देखत में द, ठीक है ना, निशिदिन, निशिदिन में न, देख रहे हैं ना। अब देखिए त द द न द न, ये क्या है, त थ द ध न, यानी एक ही, एक ही वर्ग के, यानी एक जिस जहां से हमारी ध्वनियां निकलती हैं, तालु से, कंठ से, दंत से, ठीक है ना, एक ही वर्ग के यहाँ वर्ण प्रयोग किए गए हैं, इसलिए यहाँ श्रुत्यानुप्रास हो जाएगा। ठीक है, वीडियो हो सकता है अन्य वीडियो से थोड़ा सा लंबा हो दोस्तों, लेकिन चूंकि अब ये अलंकार है, समझाना है, इसलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा, इसलिए वीडियो को काटिएगा नहीं, आगे मत बढ़िएगा या यहाँ से जाइएगा नहीं, पूरा पढ़ लीजिए, आपका निश्चित है कि दोबारा फिर ये कभी नहीं भूल सकते हैं। लाटानुप्रास बहुत आसान है, अब, अब आसान है। देखिए लाटानुप्रास में क्या है, जब एक शब्द या एक वाक्य की आवृत्ति उसी अर्थ में हो लेकिन अन्वय करने पर उसका अर्थ अलग हो जाता हो, अन्वय करने पर उसका अर्थ क्या हो जाता हो, अलग हो जाता हो। जैसे उदाहरण देखिए, पिय निकट जाके नहीं घाम चांदनी ताई, पिय निकट जाके घाम चांदनी ताई, देख रहे हैं ना, पिय निकट, पिय निकट, एक ही पूरा का पूरा वाक्य पुनरावृत्ति हो रहा है। जाके राम हृदय जाके नहीं विपति सुमंगल ताही, राम हृदय जाके नहीं विपति सुमंगल ताही। अब देखिए यहाँ क्या है, थोड़ा सा समझाने में समय लगेगा दोस्तों, कहिए तो समझाने तो फिर आगे बढ़ें, क्योंकि अगर एग्जाम्पल केवल समझना है तो देख लीजिए, जहां एक ही वाक्य जिसे पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सपूत तो का धन संचय, ऐसे जहां माने एक ही वाक्य की पुनरावृत्ति अगर हो जाती हो, पिय निकट जाके, पिय निकट जाके, राम हृदय जाके नहीं, राम हृदय जाके नहीं, तो ये ऐसा अगर हो जाता है तो यहाँ लाटानुप्रास होता है। मैं समझाऊंगा नहीं ज़्यादा, क्योंकि अब मैं अलंकार जब पढ़ाऊंगा तो पूरा डिटेल मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन यहाँ केवल आपको परीक्षा पास करना है तो केवल इतना ही जानिए। आगे चलिए क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। यमक हमें नहीं पढ़ाना, आप जानते हैं, जहाँ एक या एक से अधिक शब्द अधिक बार प्रयोग हुआ, एक से अधिक बार, लेकिन सबका अर्थ क्या होता हो, अलग अलग होता हो, इसलिए वहाँ हो जाता है। इसको आप जानते हैं, हमको इसको पढ़ाने का आवश्यकता नहीं है। आइए श्लेष, श्लेष का देखिए दोस्तों शाब्दिक अर्थ होता है चिपका होना। जहाँ एक ही शब्द में कई अर्थ चिपके होते हैं उसको हम श्लेष अलंकार कहते हैं। बस इतना ही आपको देखना, इतना ही ध्यान देना है कि वहाँ यमक में आपका शब्द एक से अधिक बार आता है लेकिन उसका अर्थ अलग-अलग होता है, जबकि श्लेष में शब्द केवल एक बार आता है लेकिन उसमें से कई अर्थ निकलते हैं। और यमक में क्या है, शब्द एक से अधिक बार आता है और उसका अलग-अलग अर्थ होता है। यही दोनों में अंतर है, आप इसको समझ लेंगे और इसको पढ़ें, कहीं कोई दिक्कत नहीं, इसको मैं नहीं पढ़ाना चाहता हूँ, ठीक है ना। एग्जाम्पल आप देखना चाहते हो तो यहाँ देख लीजिए, रहीमन पानी राखी बिन पानी सब सुन, पानी गए न रूबरे मोती मानुष चून। यहाँ जो है कि इस पानी में, चलिए बता ही दे रहे हैं, इस पानी में जो है कि आपका ये तीन अर्थ निकल रहा है। पानी गए न उबरे, पानी का अर्थ मोती यानी कि चमक से है, दूसरे पानी का अर्थ मानस माने मोती मानु, मानस ने मानुष है, मानुष मनुष्य माने इज्जत प्रतिष्ठा के लिए है। और तीसरे पानी का अर्थ है जल, माने चूने में जल मिलाया जाएगा, पानी मिलाया जाएगा तो उसका मतलब उसका उपयोग हो सकता है। ऐसे यहाँ देखिए वृषभानुजा का दो अर्थ है, हलधर का भी दो अर्थ है। यहाँ देखिए <clears throat> इस तरह से जो है कि मेरी भव बाधार और राधा नागर जा तनकी झाई पर श्याम हरिदूत, श्याम हरिदूत होई में जो है कि इसमें इसमें भी यमक है। डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि सॉरी ये यमक है, श्लेष, श्लेष है <clears throat> क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। अब श्लेष के दो भेद हैं, अभंग श्लेष और सभंग श्लेष। अभंग श्लेष क्या है? जहां शब्द के दो टुकड़े किए बिना, शब्दों को दो टुकड़े किए बिना माना अलग अलग किए बिना ही एक से अधिक अर्थ निकलता हो। जैसे सुबरन को खोजत फिरत या ढूंढत फिरत, कभी व्यभिचारी चोर, सुबरन को तोड़ना नहीं पड़ रहा है। अब इसी सुबरन का तीन अर्थ है, कवि के लिए कुछ और है, व्यभिचारी के लिए कुछ और है, चोर के लिए कुछ और, आप जानते हैं, हमको इसका डिटेल नहीं बताने की जरूरत है यहाँ, इसलिए यहाँ अभंग हो जाएगा। सभंग देख लीजिए, सभंग क्या है? जहां पर शब्द को भंग करने पर दूसरा अर्थ निकले वहां सभंग होता है। ना ही ना ही कहे थोरी मांगे सब देन, मंगन को देखी पट देत बार बार है। अब देखिए मंगन को देख पट देत बार बार है, यहाँ आपका अर्थ तोड़ना पड़ेगा तब इसका ये मंगन और पट का तात्पर्य क्या होगा, इसका अर्थ को तोड़ना पड़ेगा तब आप यहाँ समझ पाएंगे कि ये कौन सा ये अलंकार है। तो यहाँ सभंग यानी कि जहाँ इतना जानिए, जहाँ शब्दों को मतलब तोड़ने पर अर्थ निकले, ठीक है ना, भंग करने पर अर्थ निकले, वहाँ सभंग होता है। परिभाषा भी पूछ सकता है, एग्जाम्पल पूछ सकता है। अलंकार मैं पढ़ाऊंगा तो मैं डिटेल में आपको पढ़ा दूंगा, यहाँ मैं उसका जिक्र नहीं करना चाहता क्योंकि समय आपका बहुत मूल्यवान है, बस केवल एग्जाम्पल देखते चलिए। अगला ये वक्रोक्ति। वक्रोक्ति है जहाँ वक्ता के कथन का श्रोता द्वारा और श्रोता के अभिप्रेत अभिप्रेत आशय से श्लेष अथवा काकु उक्ति से भिन्न अर्थ लगाया जाए, वहाँ वक्रोक्ति अलंकार होता है। माने अगर व्यवहारिक शैली में समझें तो वक्ता कुछ और कह रहा है और श्रोता उसका कुछ और अर्थ लगा रहा है, समझिएगा। यानी वक्ता कुछ और कह रहा है और उसी शब्द का श्रोता कुछ और अर्थ लगा रहा है। इसी जगह पर जो है कि वक्रोक्ति अलंकार होता है। और वक्रो वक्रोक्ति अलंकार जो है यह दो प्रकार के होते हैं, श्लेष वक्रोक्ति होता है और जो है आपका अब ये सॉरी भंग श्लेष वक्रोक्ति होता है और अभंग श्लेष वक्रोक्ति होता है। तो अब देखिए भंग श्लेष वक्रोक्ति क्या है, इसका एग्जाम्पल, केवल एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं। देखिए, अई गौरवशालिनी मानिनी आज सुधा स्मित क्यों बरसाती नहीं, निज कामिनी को प्रिय गौ अवसा अलिनी भी कभी कही जाती नहीं। गौ अवसा, ठीक है ना, यहाँ जो है गाय का जो अर्थ बताया गया है, ठीक है ना, यहाँ जो कि भंग करना पड़ेगा, ठीक है ना, शब्द को तोड़ना पड़ेगा तो जाकर के यहाँ श्लेष वक्रोक्ति होगा। अब गाय का मतलब सीधा साधा, मतलब कहते हैं कि अरे वो तो गाय के जैसा, मतलब गाय के जैसा। यहाँ गाय का मतलब जानवर से, नायिका जानवर से उसका अर्थ लगा ली कि हमको तो जानवर कह रहा है नायक, तो इसलिए यहाँ तोड़ करके अर्थ लगाने पे जो है कि श्लेष वक्रोक्ति होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अभंग श्लेष वक्रोक्ति में एक कबूतर देख हाथ में पूछा अपर कहाँ है, उसने कहा अपर कैसा, उड़ गया वह सपर है। अब यहाँ जो है ये जहांगीर जो है कि नूरजहां से पूछते हैं कि कबूतर जो है अपर का, यहाँ देखिए अभंग बिना तोड़े अर्थ लग रहा है, अपर माने होता है, पर माने होता है आप जानते हैं पंख, पंख होता है ना, पर माने क्या होता है पंख, और अपर माने अ माने नहीं, यानी अ माने नहीं, माने जिसका पंख नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, एक अर्थ ये हुआ। और दूसरा अपर का मतलब होता है दूसरा, अपर, ठीक है ना, अपरेशाम दूसरा, ठीक है ना, दूसरे से इसका। तो शाहजहां सॉरी जहांगीर नूरजहां के हाथ में जब एक ही कबूतर देखता है तो पूछता है कि अपर कहाँ है, माने दूसरा कहाँ है। तो शाहजहां कहती है अरे वो अपर कैसा था, यानी वह मतलब बिन अपर का वो अर्थ लगा रही है, माने बिना पंख का, वो कह रही बिना पंख का कैसा था, उसके पास तो पर था, माने क्या था, सपर, सपर माने वो पंख के साथ था, सप, सपर माने पंख के साथ, यानी उसके पास पंख था, ठीक है ना, सपर। तो कह रही है कि वह अपर कहाँ था, वह तो सपर था, इसलिए वह उड़ गया। अब समझ रहे हैं ना, तो उसको तोड़ करके अर्थ लगाया जाएगा। चलिए या यहाँ इतना ही, आगे जो है कि फिर हम लोग जब इसका डिटेल पढ़ेंगे तो इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। काकु वक्रोक्ति देख लीजिए। काकु वक्रोक्ति जो है क्या है, यहाँ कंठ की विशेषता से अन्य अर्थ कल्पित हो जाना ही काकु वक्रोक्ति है। कंठ की विशेषता से हम शब्दों को कैसे बलाघात देते हैं, जिसे कहते हैं कि तुम जाओ, बात समझिएगा, तुम जाओ तो तुम जाओ, तुम जाओ, तुम जाओ, समझ रहे हैं ना, दोनों का अर्थ अलग अलग है। तो वही ध्वनि की जो बात हो रही है, कंठ ध्वनि के आधार पर जो अर्थ कल्पित होता है वही काकु वक्रोक्ति होता है। अब यहाँ देखिए उदाहरण, लिखन बैठ जाकी सबहि गही गही गर्व गरूर, भय न केते जगत के चतुर चितेरे क्रूर। यहाँ जो है उच्चारण के ढंग अर्थात काकु के कारण भय न केते माने कितने न हुए का अर्थ सभी हो गए, यानी ये हो जाता है, इसलिए यहाँ जो है कि काकु वक्रोक्ति होता है, ठीक है ना। अब आइए सीधे हम लोग आते हैं पुनरुक्त अलंकार पर, ठीक है। समय बहुत मूल्यवान है दोस्तों, मैं बहुत डिटेल नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, मुझे अफसोस हो रहा है, लेकिन फिर भी आपका समय बचाने के लिए मैं चाह रहा हूँ कि अधिक से अधिक आपका मतलब क्वेश्चन टेकअप हो जाए, ताकि परीक्षा में आपका एक सीट कंफर्म हो जाए। दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सब लोग लाइक और शेयर कर दें, क्योंकि उसका कुछ लगता नहीं है, लेकिन हम लोगों का उत्साहवर्धन होता है, ठीक है ना। आगे देखिए, पुनरुक्ति का मतलब दोस्तों क्या होता है? पुनरुक्ति माने पुनः जो बात कही गई, पुनः जो बात कही गई, पुनः धन उक्ति, जो उसी को हम पुनरुक्ति कहते हैं, माने उसकी, इसका मतलब होता है पुनरावृत्ति करना। बहुत आसान है अलंकार, यह अलंकार बहुत आसान है, ठीक है ना। आप जो है बस केवल इसका परिभाषा देख लीजिए क्या दिया है। आ, बस यहाँ क्या करना है कि जिस काव्य में क्रमशः शब्दों की आवृत्ति एक समान होती हो, क्रमशः शब्दों की आवृत्ति एक समान होती हो, किंतु अर्थ की भिन्नता नहीं होती है, क्योंकि शब्दों की आवृत्ति हो और अर्थ की भिन्नता हो तब तो आपका श्लेष अलंकार हो जाएगा, सॉरी वो यमक अलंकार हो जाएगा। लेकिन अगर अर्थ की भिन्नता नहीं है और शब्दों की पुनरावृत्ति हो रही है, वहां पुनरुक्ति अलंकार हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल देख लीजिए, नीचे दिया हुआ बहुत सारे एग्जाम्पल पड़ा हुआ है, देख लीजिए। यहाँ लिखन बैठी जाकी सभी गही गही गरब गरूर, गही गही, देखिए आदर दई दई झूम झूम गरज गरज, इसका कोई दूसरे, इस झूम का अर्थ दूसरा, झूम का अर्थ दूसरा नहीं है, दोनों का अर्थ एक ही है। गरज का भी अर्थ एक ही है, यानी कि उसका अर्थ न बदले और शब्दों की पुनरावृत्ति हो जाए तो ये पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार कहिए, चाहे पुनरुक्ति अलंकार कहिए। और कुछ विद्वान इसको वीप्सा अलंकार भी कहते हैं, ये भी जान लीजिए, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों आपका ये सब बहुत सारा एग्जाम्पल पड़ा हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। और आशा है कि आपका पेपर बहुत अच्छा होगा, एक सीट आपका सुरक्षित होगा। मैं प्रतिदिन आप लोगों के लिए ईश्वर से दुआ मांगता हूं कि दोबारा आपको टीजीटी का एग्जाम न देना पड़े, एक सीट इसी में आपका सुरक्षित हो जाए, ठीक है ना।
वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएंगे। ऐसा वीडियो और चाहिए तो ज़रूर बताएंगे, क्योंकि इसके बाद हम जो है कि अर्थालंकार लेकर के आएंगे। हाँ, अगर डिटेल में जानना चाहते हैं तो भी बताइएगा सर आप डिटेल पढ़ा दीजिए, और संक्षेप में केवल to the point, example to example, क्योंकि एग्जाम्पल ही ज़्यादातर पूछता है कि इसमें कौन सा अलंकार, इसमें कौन सा अलंकार, इसमें कौन सा अलंकार है, दो पंक्ति दे देगा। तो अगर वैसे पढ़ना है तो दोनों बता दीजिए, ताकि मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपको चाहिए क्या, उसी तरह मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है ना। दोस्तों लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और आप लोग अब तक हमारे साथ बने रहे इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग अब मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।